ना हम सफर ना हम नशी से निकलेगा, हमारे पाउं का काटा हमी से निकलेगा जी आदाब, क्या हाल है? How are you? Welcome to this episode, a new episode of Cinebuzz क्या आपको मालूम है कि आनिल कपूर जब फिल्म इंडास्ट्री में बड़े स्टार बनने एक नए शेहर में आए वो रुके थे राज कपूर के घर के गराज में, जी हाँ, और धीरे धीरे उनके जो करियर था, उसने रफ़तार पकड़ी और वो बड़े स्टार बन गए और आज वो क्या है, आप तो जानते ही हैं, खैर, जैसा कि हमने कहा था, कि ऐसा कोई राज नहीं बॉलिवुट का जो आप से चुपा रहेगा So, what is there in this episode? We'll tell you, let's begin the show शुरुआत करते हैं खबरों के साथ, दिपिका बाद कोन फिल्म पीकू में अपने को स्टार रहे इर्फान खान की फिल्म मदारी देखने पहुँची, किस के साथ? Of course, रनवीर सिंग के साथ, और वहाँ हमें नए जमाने का एक वर्ड देखने और सुनने को मिला PDA, यानि की Public Display of Affection और सल्मान खान, सानिया मिर्जा की ओटोबाइग्रफी, Ace Against Odds को लाँच करने पहुचे उनके साथ ही और वहाँ पर हमेशा की तरह उनसे कई दिल्चस्प सवाल पूचे गए When are we expecting your autobiography? I think I'll take my story to my grave. यह तो बहुत सारे graves कुट जाहेंगे और टाइगर श्रॉफ की अगली फिल्म फ्लाइग जट का ट्रेलर लाँच हो गया तुमारी इस नई ताकत और पुराने पागलपन को मिला कर हम दुनिया जीत लेंगे और देस वन प्रोब्लम रखा Go and finish it चिडियों से मैं बास तुड़ाऊँ किद्ड़ों को मैं शेर बनाऊँ सवा लाख से एक लड़ाऊँ